ओम ब्रह्मदेवाय नमः। ओम ब्रह्मदेवाय नमः।
आंखें खोलो भगीरथ, बताओ क्या वरदान चाहते हो?
प्रभु, मैं अपने पूर्वजों के कल्याण के लिए देवी गंगा को स्वर्गलोक से पृथ्वीलोक पर बुलाना चाहता हूं।
तथास्तु।
तारों में चमके जिसकी दो आंखें मैं ही तो हूँ ना। झरनों में गाँव में झीलों सुरों में आके तू सुनना।
Beautiful.
Bhagirath, बिना किसी शक्तिशाली आधार के मैं देवलोक से पृथ्वी लोक पर आई तो मेरे वेग और प्रभाव को सहन करना पृथ्वी लोक के लिए असंभव होगा।
माते, इसका उपाय तो सारे सृष्टि में सिर्फ एक ही देव दे सकते हैं, देवों के देव महादेव।
ओम नमः शिवाय।
महादेव, माता गंगा पृथ्वीलोक पर आने के लिए तत्पर है, आप सहायता करें प्रभु।
सत्य है, उनके वेग को सरलता से नहीं रोका जा सकता। तुम उनका आह्वान करो। देवलोक से आने वाली प्रलयकारी गंगा का स्थान मेरी जटाओं में होगा।
हे माता गंगे, मैं आपका आह्वान करता हूं।
पल पल में झल झल है, नैना भी झल हल है।
हे महादेव, मैं बरसों से मुक्त रही हूँ। मुझ पर इस प्रकार का कोई बंधन नहीं था। कृपया मुझे क्षमा करें।
हे देवी गंगे, आपको क्षमा याचना की कोई आवश्यकता नहीं। आप इतनी महान, इतनी विशाल हैं कि आपका स्थान केवल शिव के मस्तक पर ही हो सकता है।
क्या बात है।
Brilliant.
Lovely.
Very nice.
एक बार जोरदार तालियां Tiger और Vartika के लिए।
समुद्र मंथन में से निकले सारे रत्नों का विभाजन देवताओं और असुरों में बराबरी का हुआ।
Very nice.
पर जब उसी मंथन में अमृत कलश का आरंभ हुआ, तब असुरों ने वो देवताओं से छीन लिया। इसलिए अमृत कलश को असुरों से मुक्त कराने के लिए भगवान विष्णु ने एक रूप धारण किया, मोहिनी। ये सुंदरी कौन है?
ये अमृत असुरों और देवताओं के बीच मैं बराबर बांटूंगी।
कोमल काया की मोह माया पुनव चांदन न्हाले।
Nice.
नटली थटली जशी उमटली चांदणी रंग आली मी यवन बिजली पाहून थिजली इंद्र सभा भवताली।
ये अमृत देवताओं के पक्ष में ही होना चाहिए।
छबीदार सूरत देखनी जणू हिरकनी नार गुलजार। शेलटी खुणावी कटी तशी हनुवटी नयन तलवार।
हीरची मद भरली
ही नटली थटली जशी उमटली इंद्र सभा भवताली।
अरे ये तो देवता के रूप में असुर राहु केतु है।
Oh, very nicely done.
और इस प्रकार राहु केतु के वध के बाद उन दोनों का परिवर्तन दो ग्रहों में हुआ और मोहिनी धारण किए भगवान विष्णु ने अमृत कलश देवताओं को सौंप दिया।
Nice. Beautiful.
जोरदार तालियां हो जाए।
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.